हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आप सभी का Pkeducationcore पर। ये लास्ट लेक्चर में मैंने आपको बताया था Mizoram का पार्ट वन, जिसमें मैंने Mizoram की भौगोलिक स्थिति और किस तरह से Mizoram का भारत में विलय हुआ था उसके बारे में पूरा डिस्क्राइब किया हुआ था। तो जिन लोगों ने पुराने वाले वीडियो को नहीं देखा है उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा या फिर आप आई बटन पर जाकर उसे देख सकते हैं। आज हम Mizoram की संस्कृति और क्या-क्या और चीज़ें हैं उसके बारे में जानने की कोशिश करेंगे। बिना देर किए हम शुरू करते हैं Mizoram के बारे में। मैंने बाउंड्रीज आपको बताई थी Mizoram किन किन से अपनी बाउंड्रीज को शेयर करता है, तो किन किन से करता है। अगर हम बात करें ये कौन सा राज्य है, ये एक हो गया और ये पूरा एरिया है और ये बांग्लादेश, तो ये बांग्लादेश से अपनी बाउंड्रीज को शेयर करता है, बांग्लादेश के साथ करता है और किसके साथ करता है, मणिपुर के साथ करता है। और अगर बात करें तो ये त्रिपुरा के साथ अपनी बाउंड्रीज को शेयर करता है। इधर ये म्यांमार है, म्यांमार के साथ शेयर करता है। और अगर बात करें ये वाला एरिया तो ये असम है, असम में यहाँ पर शेयर करता है। तो इस तरीके से ये जो Mizoram की बाउंड्रीज है इनके बारे में हमने देखा। मैं आपको बताऊं ये एग्जाम में बहुत ज़्यादा बार पूछे गए हैं क्वेश्चन, स्पेशली UPPSC और भी बहुत सारी स्टेट हैं जो एग्ज़ाम में पूछे जाते हैं, चाहे वो बीपीएससी हो। इन राज्यों के बारे में बहुत ज़्यादा पूछा जाता है। इन सभी राज्यों के बारे में जितनी भी ये सेवन सिस्टर स्टेट्स हैं, अब जिसमें सेवन सिस्टर स्टेट है इसमें सिक्किम भी शामिल हो गया है, इन सभी स्टेट्स के बारे में मैंने एक एक करके डिस्क्राइब किया हुआ है। तो जिन लोगों ने उनको नहीं देखा है उस पूरी आपको प्लेलिस्ट का जो लिंक है वो आई बटन पे मिल जाएगा, आप वहाँ पर देख सकते हैं। और अगर आपको डिस्क्रिप्शन में देखना है तो आपको डिस्क्रिप्शन में भी सारे पॉइंट्स मिल जाएंगे। अदरवाइज़ आप सीधे यूट्यूब पे Pkeducationcore के नाम से हमें सर्च कर सकते हैं और ये पूरा आपको सेवन सिस्टर की लिंक मिल जाएगी। आप वहाँ पर इसको एक एक करके इसकी जीके के बारे में समझ सकते हैं। तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि Mizoram किन किन से अपनी बाउंड्रीज को शेयर करता है। पूर्व में देखें तो पूर्व ईस्ट और साउथ में म्यांमार के साथ और वेस्ट में बांग्लादेश के साथ, इन दोनों के बीच में स्थित होने के कारण भारत के पूर्वोत्तर कोने में Mizoram सामरिक दृष्टि से बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण राज्य है। भारत की पार्लियामेंट में Mizoram राज्य में केवल एक ही लोकसभा सीट है। ये भी कुछ क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। नॉर्थ ईस्ट के राज्यों में लोकसभा सीटें कम हैं, तो लोकसभा सीटें, राज्यसभा सीटें, क्योंकि जनसंख्या के आधार पर निर्धारित होती हैं सीटें, तो ये सीटें कम हैं। Mizoram की विधानसभा सीटें कितनी हैं? चालीस सीटें हैं। श्री लालरेव सिंह यहाँ के वर्तमान सांसद हैं, जो Mizo National Front से यहाँ समृद्ध है। Mizo National Front के बारे में मैंने आपको पूरा पुराने वाले वीडियो में डिस्क्राइब किया हुआ है, तो अगर आपने नहीं देखा है तो आप देख सकते हैं। यहाँ की राजनीति में Mizo National Front प्रमुख राजनीतिक दल है। कौन सा प्रमुख राजनीतिक दल है? Mizo National Front, जिसके मुखिया जोरमथांगा जी हैं।
Mizoram में अगर जिलों की बात करते हैं तो Mizoram में आठ जिले हैं। कितनी डिस्ट्रिक्ट्स हैं? आठ डिस्ट्रिक्ट्स हैं। Aizawl हो गई, कोलसिब हो गई, चम्फाई है, ममित है, लुंगलाई है और तांगलाई है, सैया है और सेरचिप है। ये इसके डिस्ट्रिक्ट्स हैं। Mizoram की अगर कुछ कुल पॉपुलेशन की अगर हम बात करते हैं तो ग्यारह लाख पॉइंट ग्यारह पॉइंट टू लाख इसकी पॉपुलेशन है। इलेवन पॉइंट टू इसकी लाख क्या है, पॉपुलेशन है, जिसके आधार पर पूरे भारत में इसका अट्ठाईसवां स्थान है। कौन सा स्थान है? अट्ठाईसवां इसका स्थान है। Mizoram में अस्सी प्रतिशत लोग एग्रीकल्चर कार्यों में जुड़े हुए हैं, मतलब कृषि कार्यों में लगे हुए हैं। और यहाँ की जो कृषि करने का तरीका है मेन, वो झूम कल्टीवेशन है। यहाँ पर झूम प्रणाली से, झूम तरीके से खेती होती है, जिसे दूसरी भाषा में हम स्थानांतरित खेती भी कहते हैं। मैंने आपको पुराने वीडियोस में बताया हुआ है कि झूम खेती क्या होती है। आप हमें कमेंट बॉक्स में अवश्य बताएं कि झूम खेती क्या है। बागवानी की मुख्य फसलें फल हैं, इनमें मेडरियन संतरा, केला, सादे फल, अंगूर, हटकोंडा, अनानास और पपीता भी शामिल हैं। इसके अतिरिक्त यहाँ anthurium bird of paradise, orchid chrysanthemum, गुलाब तथा अन्य कई मौसमी फूलों की भी खेती की जाती है। मसालों में अगर बात करें तो अदरक, हल्दी, काली मिर्च और एक मिर्च है जिसे चिड़िया की आंख वाली मिर्च कहते हैं, वो भी यहाँ पर उगाए जाते हैं। यहाँ के लोग पाम ऑयल, जड़ी बूटियाँ तथा सुगंध वाले पौधों की खेती भी बड़े पैमाने पर करने लगे हैं। मिज़ो के लोग, जो Mizoram है वहाँ के लोग मूलतः किसान हैं। उनकी सारी गतिविधियाँ तथा त्यौहार भी वनों की कटाई करके ही जाने वाले झूम की खेती से जुड़े होते हैं। त्यौहार के लिए मिजो शब्द कटु है। क्या है? मिजो शब्द कटु है। ये आपको याद रखने वाला पॉइंट है, कई बार पूछा जा सकता है किसी भी एग्जाम में। मिजो लोगों के विभिन्न त्योहारों में से आजकल केवल तीन प्रमुख त्यौहार हैं, जिसमें चपचार, मिमकोट और देखते हैं अगला कौन सा है, थालफ वांगकुट। ये त्यौहार यहाँ पे मनाए जाते हैं। तो आप हल्का सा अगर चाहें तो याद रख सकते हैं, जहाँ पर भी कुट शब्द आ रहा है, क्योंकि कुट ही त्यौहार बता रहा है Mizoram का। तो कुट के नाम से अगर कोई त्यौहार आपको दिखता है किसी एग्जाम में, आपको ऑप्शन में दिखता है, तो आप आंसर टिक कर सकते हैं Mizoram के लिए। यहाँ की अधिकांश जनसंख्या ईसाई है। यहाँ पर ईसाई धर्म का ज़्यादा प्रभाव है और क्रिसमस का त्यौहार यहाँ पर लोग ज़्यादा मनाते हैं। जाहिर सी बात है, जब ईसाई जनसंख्या है तो वहाँ पर त्यौहार भी उन्हीं के तरीके से मनाए जाएंगे।
समुद्र तल से लगभग 4000 फीट की ऊंचाई पर स्थित पर्वतीय नगर Aizawl Mizoram का एक धार्मिक और सांस्कृतिक केंद्र है। म्यांमार की सीमा के निकट चम्फाई एक सुंदर पर्यटन स्थल है। कौन सा? चम्फाई एक सुंदर पर्यटन स्थल है, टूरिस्ट प्लेस है। तामदेल एक प्राकृतिक झील है। तामदेल एक झील है और ये प्राकृतिक झील है, ये भी इंपॉर्टेंट है। जहां पर भी लिख रहे हो लिखते चलें। यहाँ पर मनोहारी वन है। यह Aizawl से 80 किलोमीटर और पर्यटक स्थल सेतुअल से 10 किलोमीटर की दूरी पर है। वानतांग, ये भी इंपॉर्टेंट है, एक जलप्रपात है। Mizoram में सबसे ऊंचा और अति सुंदर जलप्रपात है। अगर आपसे वानतांग जलप्रपात के बारे में पूछा जाता है तो ये Mizoram में है। यह थेनजोल कस्बे से 5 किलोमीटर की दूरी पर है। मिजो अंग्रेजी और हिंदी Mizoram यहाँ की भाषाएं हैं। यहाँ की सबसे बड़ी नदी कौन सी है? चिमतुपी, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। चिमतुपी यहाँ की सबसे महत्वपूर्ण और बड़ी नदी है। इसे कालादान भी कहा जाता है। राज्य का अगर राजकीय फूल की बात करें तो रेड वेरंडा है और राजकीय वृक्ष की बात करें तो आयरन वुड है। Mizoram उन्नीस सौ सतासी में तेईसवां राज्य बना था। ये भी बहुत बार पूछा जाता है, कई बार आपको आरोही अवरोही क्रम में दे देगा और बहुत सारे स्टेट होंगे उसके साथ चार, और पूछा जाएगा कि कौन पहले बना, कौन बाद में बना, कौन से किस नंबर पे है, तो आपको फिर उस हिसाब से अरेंज करना होता है। ये Mizoram के बारे में जो बची हुई इन्फॉर्मेशन थी सेकंड पार्ट में मैंने वो आपके साथ डिस्कस करी। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ Like कर लेना, Share कर लेना और चैनल पर अगर नए हैं तो Subscribe कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर लेना। आगे वाले वीडियो में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों, नमस्कार।